नमस्कार दोस्तों, देखिए इस वीडियो को बनाने के पीछे सबसे बड़ा उद्देश्य क्या है, आप में से काफ़ी विद्यार्थियों के दिमाग में यह प्रश्न चल रहा है कि सर इस कोर्स को कैसे कवर करेंगे, इस कोर्स को कैसे कवर करेंगे, इस चीज़ को मैं आपको यहाँ समझाता हूँ, ठीक से समझने की कोशिश कीजिएगा। इसलिए ये वीडियो मैंने बनाया है विज्ञान प्रौद्योगिकी का पाठ्यक्रम कैसे पूरा किया जाएगा, यह पूरा का पूरा पाठ्यक्रम प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा में कैसे कवर होगा, इसको मैं आपको समझाता हूँ। और यह आपको बिल्कुल ऐसे कोर्सेज जो आपने पहले सुने वहाँ से आपको काफ़ी हद तक अंतर दिखेगा और ये जानना बहुत ज़रूरी है। फाइन, मेरे बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सब जानते हैं। मेरा नाम Dr. Ravi Agrahari है, मैं एक साधारण सा अध्यापक हूँ और मेरी एक संस्था है Purvanchal IAS के नाम से, जो गोरखपुर में लगातार आपको फेस टू फेस कक्षाएं देता हूँ। मेरी ऑनलाइन क्लासेस के लिए आप मुझे PurvanchalIASapp में सुन सकते हैं और एक रिवोल्यूशन बैच करके मैं लाया हूँ, जहाँ 999 में आप सबको विज्ञान तकनीकी पढ़ाने का की कोशिश कर रहा हूँ, पढ़ाने का नहीं सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। पढ़ते तो आप शुरू से रहे हैं और उम्मीद करता हूँ आप इस बैच में एक चेन की तरह सारे विद्यार्थियों को, भारत के जितने भी विद्यार्थी विज्ञान तकनीकी सीखना चाहते हैं वो मेरे साथ जुड़ सकते हैं, चाहे वो किसी भी परीक्षा के लिए हो। UPSC मेरा पूरा इनिशिएटिव है क्योंकि UPSC का लेवल थोड़ा बेटर है, तो अगर आप UPSC अच्छे से कर लेंगे, साथ साथ उसके State PCS भी कवर हो जाएंगे। CAPF जो डिफेंस सेक्टर में जाना चाहते हैं, Banking, SSC, आपको सारी चीज़ें अब विज्ञान तकनीकी की आज के बाद कभी भी समस्या नहीं होगी पूरे कोर्स को लाने में। जितने भी आप किताबें खरीदते हैं 400-500 की, उसके डबल दाम पर आप खर्च कीजिए और आप पूरे कोर्स को घर ले लीजिए। फीस लेने के पीछे कारण ये भी है कि आप इस कोर्स को सीरियस सुनेंगे, क्योंकि मुफ्त का काम देश में मुफ्त में ही होता है, जो मेरा अपना अनुभव रहा है। लेकिन उम्मीद करता हूँ आप इस कड़ी को बनाकर रखेंगे और भारत में जो मेरा एक उद्देश्य है, जो एक लेकर मैं आया हूँ कि 1 लाख बच्चों को विज्ञान तकनीकी सिखाने का, इस साल 2022 तक वो मेरा सपना पूरा होगा। तो कोशिश कीजिएगा आप लोगों को जोड़ते जाइएगा, एक सीक्वेंस, एक चेन की तरह। सो बात करने वाले हैं विज्ञान तकनीकी का जो पाठ्यक्रम है वो हम लोग कैसे पूरा करने वाले हैं, और इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और यहाँ आपको ये समझ में आ जाएगा जो चीज़ मैंने कभी नहीं की है पहले कहीं भी, चाहे वो फेस टू फेस क्लासेस में रही हों, क्योंकि हम लोग को लिमिटेड क्लासेस दी जाती हैं, और चाहे वो किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में रही हों, वहाँ भी हमें लिमिटेड क्लासेस ही दी जाती हैं। पर यहाँ पर कोई लिमिट नहीं है, जम के पढ़ाने वाला हूँ। यहाँ पर आपके साथ बैठकर कुछ ऐसी चीज़ें भी होने वाली हैं जो चीज़ें आपको पहले कहीं नहीं मिली होंगी। पर एक बात मैं आप सबको कहना चाहूँगा कि मेरे साथ साथ इस बुक को, जो 6th एडिशन की बुक अभी मार्केट में अवेलेबल हो गई है, Hindi माध्यम के अध्यापक विद्यार्थी भी लगातार मेरे साथ ख़त्म करते रहे, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको पूरी 6 एडिशन की किताब पढ़ाऊँगा और साथ साथ यहाँ पर उससे साथ साथ जो करंट अपडेट्स होंगे उन्हें जोड़ता जाऊँगा। तो पुरानी वीडियोज़ मेरे जो भी हैं और जहाँ भी मौजूद हैं, आप सबसे गुजारिश है वो आपके लिए उतने फ़ायदेमंद नहीं होंगे। फाइन, आइए अब देखिए, जब यूनिट वन में आप जाते हैं विज्ञान तकनीकी की बुक में, तो उसमें कुल और कुल दो अध्याय होते हैं। ओके, और वो अध्याय है भारत में विज्ञान और तकनीकी, यानी भारत में विज्ञान और प्रौद्योगिकी। उसमें कुल दो अध्याय मैंने बनाए हुए हैं, यानी चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू। इन चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू में जो पूरे टॉपिक्स हैं, जहाँ से मैंने आपको क्वेश्चन पेपर बनाए हैं, मतलब जो क्वेश्चन पेपर में आपके पेपर आते हैं, प्रश्न पत्र में आपके आ रहे हैं, उसके अनुरूप जो मैंने पूरे टॉपिक को कवर किया है, इसको मैंने यूनिट नंबर वन में जो अध्याय एक और अध्याय दो है, इसमें कुल पाँच लेसन्स हैं जिसकी रिकॉर्डिंग हो गई है और ये रिकॉर्डिंग आपको धीरे धीरे मिलती जाएगी। लेसन नंबर वन में आपको प्रौद्योगिकी का मानव जीवन के विकास को कैसे प्रभावित करती है और स्वदेशी प्रौद्योगिकी की सीमाएं क्या है। याद रखिएगा, जो ये लेसन्स मैं आपको बता रहा हूँ, जो किताबों में मिल जाएगा और साथ ही साथ ये आपके पाठ्यक्रम में भी है, ठीक है, ये आपके पाठ्यक्रम में भी है और यहीं से आपके परीक्षा में प्रश्न भी पूछे गए हैं। अभी बताता हूँ जो प्रश्न पूछे गए हैं उनका क्या करने वाले हैं हम धीरे धीरे। प्रौद्योगिकी का स्वदेशीकरण और नई प्रौद्योगिकी का विकास, ये हम लेसन नंबर टू में करने वाले हैं, जो वीडियोस आपको यहाँ अपलोड होती जाएंगे। तीसरा, आधुनिक भारत में विज्ञान और प्रौद्योगिकी का विकास। देखिए, अगर आप प्राचीन इतिहास जाइए, मध्यकालीन जाइए, ये चीज़ें आप इतिहास में भी पढ़ते हैं। इवन आपके इतिहास के अगर पाठ्यक्रम में देखिएगा तो उन्होंने आधुनिक भारत में विज्ञान तकनीक का क्या विकास हुआ वो टॉपिक उन्होंने डाल दिया है। मैं यहाँ पर आपको, मैं आपको यहाँ पर आधुनिक भारत में विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विकास को लेकर यहाँ पर बात करने वाला हूँ। अध्याय नंबर चार की बात करें, लेसन नंबर फोर, तो यहाँ पर ब्रेन ड्रेन की बात होने वाली है, प्रतिभा पलायन, प्रतिभा वृद्धि, यानी जो प्रतिभाएं देश में लौट कर आने लगी हैं, भारत लौट रहे भारतीय वैज्ञानिक, इस पर बात करेंगे जो पिछले दो तीन सालों में काफ़ी न्यूज़ में रहा है। अटल नवोन्मेषण मिशन, जिसको अटल इनोवेशन मिशन कहते हैं, इस पर एक बार आपके प्रारंभिक परीक्षा में भी प्रश्न रहा है। लेसन पाँच, जहाँ पर हमको डीएसटी इंस्पायर कार्यक्रम के बारे में बात करने वाले हैं। इसके अलावा यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं इसके अतिरिक्त और भी चीज़ों पर, जैसे वैज्ञानिक और औद्योगिकी अनुसंधान परिषद C S I R, council of scientific and industrial research अंग्रेजी भाषा में कहते हैं, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद, Indian council of medical research, Bharat में विज्ञान प्रौद्योगिकी की नीतियाँ, science and technology policy, initiative policies, और लेसन नंबर छः, छः, अध्याय नंबर छः, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, इन टॉपिक्स को तो हमने बुक्स के थ्रू, समसामयिकी के थ्रू कवर कर लिया, पर इसके बाद क्या बचता है? इसके बाद बचता है कि अब यूनिट नंबर वन पर जितने भी प्रश्न, <laughs> चाहे वो आपके प्रारंभिक परीक्षा में रहे हों, चाहे वो मुख्य परीक्षा में रहे हों, उनके डिस्कशंस भी किए जाएंगे। इससे क्या होगा कि आपका एक पूरा का पूरा कंपाइलेशन बुक आप मेरे साथ पढ़ते रहेंगे। अब यहाँ पर क्या होने वाला है, UPSC की प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा के जो प्रश्न हैं उनको डिस्कशन। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपको बताना बहुत ज़रूरी है। देखिए होगा क्या, हम जो यहाँ पर Prelims और मुख्य परीक्षा में जो कवर करने वाले हैं वो क्या कवर करने वाले हैं वो बताना आपको ज़रूरी है। देखिए, प्रारंभिक परीक्षा में, प्रारंभिक परीक्षा में हम यहाँ 2011 से लेकर बच्चा 2022 तक के जितने भी प्रश्न आए हुए हैं सारे डिस्कस करेंगे। अब जैसे यूनिट नंबर वन खत्म हुआ, ये सारे टॉपिक्स के बाद अब यूनिट नंबर वन पर 2011 से लेकर 2022 तक के जितने प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्न आए होंगे सारे कवर किए जाएंगे। और साथ ही साथ जब हम मुख्य परीक्षा की बात करेंगे तो मुख्य परीक्षा में भी हम लोग यहाँ पर 2014 से उठाकर और 2022 तक जितने भी प्रश्न मुख्य परीक्षा में आए हुए होंगे वो भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। यानी कहने का मतलब है कि सीधा सीधा आप मेरे साथ प्रारंभिक परीक्षा मुख्य परीक्षा की तैयारी नहीं करेंगे, आप याद ही कर लेंगे मेरे साथ। यानी ये पूरा का पूरा कोर्स जो होगा आपको विज्ञान तकनीकी यहीं पर याद करा देगा और यहीं पर सामने बैठ बैठकर आप प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के प्रश्न को भी लगा लेंगे। यानी कहने का सीधा मतलब है एक सिंगल सोल्यूशन है, कहीं और विज्ञान तकनीकी पे आप कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। मेरे साथ इस ऐप पर रहकर पूरे वीडियो को खत्म कीजिए, ठीक है। तो आपने समझ लिया कि हम लोग मुख्य परीक्षा में क्या करना है। अब देखिए यहाँ पर जैसे मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ, मैंने क्या किया, यहाँ देखिए जैसे मैंने क्या किया आपको दिखाने के लिए, समझाने के लिए, अब जैसे मैंने आपको दिखाया कि यहाँ पर यूनिट वन से यूनिट वन से मुख्य परीक्षा में कुल कितने प्रश्न आए, तो यूनिट वन से बचा कुल मुख्य परीक्षा में जो प्रश्न आए आप देख सकते हैं 2014 से 22 के बीच में, 22 तक का पेपर हो चुका है पूरे समसामयिकी के साथ। तो वहां पर आपको मिल जाएगा UPSC मुख्य परीक्षा 2014 में एक प्रश्न आया हुआ है और एक प्रश्न आपको मिलेगा कहाँ, UPSC मुख्य परीक्षा 2020 में प्रश्न आया हुआ है। अब 2014 में आया हुआ है भारतीय विश्वविद्यालयों में वैज्ञानिक अनुसंधान का स्तर गिरता जा रहा है क्योंकि विज्ञान में जो कैरियर है उतना आकर्षक नहीं है जितना कि वह कारोबार, संव्यवसाय, इंजीनियरिंग या प्रशासन में है और विश्वविद्यालय उपभोक्ता उन्मुखी होते जा रहे हैं। समालोचना टिप्पणी कीजिए। तो एक ये प्रश्न बना। जब आप पूरा यूनिट कवर कर लेंगे तो उसका जो छठा लेसन होगा यूनिट नंबर वन का, यूनिट नंबर वन का जो छठा लेसन होगा बच्चा, वो हम लोग ये मुख्य परीक्षा के ही प्रश्न कर रहे होंगे। ओके, वहीं दूसरा प्रश्न देखिए, ये देखिए, ये आपको 200 शब्द का आंसर लिखना है और साढ़े बारह अंक का। इस पर मैं आपको डिस्कशन दूंगा, एक टिप्पणी लिखूंगा, टिप्पणी बोलूंगा और उसके बाद उसी आधार पर अपने उत्तर लेखन का कार्य करेंगे। UPSC मुख्य परीक्षा 2020, यहाँ पर बात करते हैं। एक और प्रश्न है जो विज्ञान तकनीकी, भारत में विज्ञान तकनीकी से जुड़े हुए यूनिट नंबर वन अध्याय से आया हुआ है। विज्ञान हमारे जीवन के साथ गहराई से कैसे जुड़ा हुआ है, विज्ञान आधारित प्रौद्योगिकियों द्वारा कृषि में उत्पन्न हुआ क्या है, ठीक है, मतलब क्या प्रभाव है कृषि में उत्पन्न में विज्ञान ने किस तरह से महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। ये उत्तर आपको डेढ़ सौ शब्दों में लिखना है, दस अंक है। तो आपको ये समझ में आ गया। इसके अलावा एक चीज़ और मैं आपको दिखाता हूँ, सिर्फ मुख्य परीक्षा ही नहीं दोस्त, इसके अलावा आप देखिए Prelims परीक्षा में भी जो प्रश्न 2011 से 12 तक 22 तक यूनिट नंबर वन से आए हैं उनके भी डिस्कशन यहाँ पर किए जाएंगे। ओके, तो डिस्कशन पहले पूरा सिलेबस कवर करेंगे, सिलेबस कवर करने के बाद एक एक टॉपिक को अलग अलग लेके उसका डिस्कशन करेंगे। अब आप यहाँ देख सकते हैं UPSC प्रारंभिक परीक्षा 2019 में क्वेश्चन क्या आया है, सिर्फ एक ही प्रश्न आया है 2011 से 2022 के बीच में, ठीक है। अब अटल इनोवेशन मिशन के तहत स्थापित किया गया है UPSC प्रारंभिक परीक्षा 2019। क्या पूछा गया, विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग, रोजगार मंत्रालय, नीति आयोग या कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय। तो वो तो फिलहाल आप जब विषय पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा इसको लाने वाला जो था वो नीति आयोग ही था।
और अंत में इतना ही बोलूँगा, टेलीग्राम चैनल है, ये फेसबुक पेज है और इसके अलावा इंस्टाग्राम है। और एक चीज़ और आपको बता दूं कि आप मुझे यूट्यूब पर ज़रूर फॉलो कीजिएगा। रीज़न क्या है यूट्यूब पर फॉलो करने के पीछे, क्योंकि यूट्यूब पर आपको Dr. Ravi Agrahari Classes के नाम से, ऑब्लिक PurvanchalIAS के नाम से यूट्यूब जो चैनल है वहाँ पर आपको मेरे साथ जुड़ना है करंट अपडेट्स के लिए। ओके, वहाँ पर आपको मेरे साथ जुड़ना है करंट अपडेट्स के लिए। ये courses है जो मैंने अभी लॉन्च किए हैं, आप सब जानते हैं। ये courses आपको PurvanchalIAS app पे मिल रहे हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा कि हम इस पूरे के पूरे सेशन को किस तरीके से कवर करने वाले हैं, तो इसे मिस ना कीजिएगा। PurvanchalIAS app पर आइए और अभी जो कोर्स मैंने साइंस टेक्नोलॉजी का रेवोल्यूशन बैच के नाम से एक लाख बच्चों का एक टारगेट बनाया है, एक ड्रीम बनाया है पूरे भारत में, हर एग्जाम्स में जहाँ पर सिविल सेवा के अतिरिक्त, मतलब सिविल सेवा के अतिरिक्त जैसे UPSC, State PSC के अलावा C D S, N D A, सब CAPF और Banking SSC, जिन जिन एग्जामों में साइंस टेक आते हैं सब मैं आपको कराऊंगा। आगे चलकर इन्वायरमेंट और एग्रीकल्चर के courses भी लाए जाएंगे समय के साथ साथ। पहले हम लोगों को करना है कि विज्ञान तकनीकी जो सबसे टफेस्ट पार्ट बोला जाता है, काफ़ी जटिल पार्ट बोला जाता है, पहले उसे मैं पहुंचा, पहुंचाता हूं। याद रखिएगा, एक तिकड़ी और तिकड़ी जरूर बनाइएगा, जैसे तिकड़ी तिकड़ी करते लोगों तक जुड़ते चले जाइएगा। ओके, हर विद्यार्थी और विद्यार्थियों को जोड़ता जाएगा, बताता जाएगा और पूरे भारत में विज्ञान तकनीकी को पढ़ाने का मेरा जो सपना है वो अब पूरा होगा इस एप्लीकेशन PurvanchalIAS के द्वारा। मेरे जो क्लासेस हैं वो फेस टू फेस कक्षाएं हैं जो गोरखपुर में आपको देता हूं, पूरे दिल्ली बेस्ड अध्यापकों की टीम के द्वारा, सारे प्रोफेशनल टीचरों के द्वारा। जैसे कि आप मुझे देख रहे हैं, ऐसे आपको और भी प्रोफेशनल टीचर्स गोरखपुर में आकर फेस टू फेस कक्षाएं देते हैं और ये पूरी की पूरी कक्षाएं जो हैं आप गोरखपुर में आकर ले सकते हैं अगर फेस टू फेस क्लासेस लेना चाहते हैं तो। इसके लिए दिए गए नंबर है, यहाँ पर आप संपर्क कर सकते हैं। गोरखपुर ही आसपास रहते हैं तो आपको दिल्ली जैसी जगहों पर आने की आवश्यकता नहीं, बहुत महंगा है। वही दिल्ली में नामी गामी संस्थाओं में पढ़ाने वाले अध्यापक आपको गोरखपुर में मिल जाते हैं। Hindi और अंग्रेजी दोनों ही माध्यम में आपको सिलेबस मिलता है। ये किताब का थोड़ा देखिएगा, इसकी सेटिंग थोड़ी गलत हुई है whenever I made this PDF and all. और ये बुक आपको पढ़ना है जो Hindi में अवेलेबल है और आपको मार्केट में मिल जाएगी। आज अभी वीडियो बनाते समय जो वीडियो इवन जो अपडेट है वो सिक्स एडिशन के बुक अवेलेबल है, उसे आप जरूर पढ़िएगा और इन्हीं बुक्स को आप मेरे साथ कवर कीजिएगा। यानी डेढ़ हज़ार रुपये में आपका सारा काम होने वाला है। एक तो बुक ले लिया और मेरे कोर्स ले लिया, और इससे कम आपको कहीं भी मिलने वाली चीज़ें नहीं है। फ्री की चीज़ों की वैल्यू नहीं होती, इसलिए फ्री में आपको चीज़ें नहीं दूंगा, क्योंकि हमेशा कहते हैं गुरुओं को देने की परंपरा रही है, आशीर्वाद मिलता है। तो इन चीज़ों को आप इसी तरह से देखेंगे। और फ्री में ना देने के पीछे कारण ये भी है कि जब आप एक रुपये भी खर्च करते हैं तो उसकी आप वैल्यू समझते हैं और courses को आप सीरियसली लेते हैं। तो चलिए दोस्त, अगले लेसन में आपके साथ फिर मुलाकात होगी। इन वीडियोस को, इन चीज़ों को बताइएगा, लोगों को शेयर कीजिएगा, गांव-गांव तक जन जन तक पहुंचाइएगा और मोबाइल फ़ोन के थ्रू अब आप पूरे मेरे courses को आराम से घर बैठिए सुनिए और लोगों को जोड़िएगा ज़रूर। तो धन्यवाद दोस्तों, अगले लेसन में आपके साथ फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ चुका है पूरा सेशन किस तरीके से होने वाला है। अब इसी क्रम में आपको वीडियोस अपलोड होते रहेंगे, धीरे धीरे आपको बीच बीच में आकर मैं आपको और टिप्स देता रहूँगा।
पूर्वांचल आईएएस भारत में सिविल सेवा में सर्वाधिक सिलेक्शन दिलाने वाले Dr. Ravi Agrahari and team अब गोरखपुर में भी। पूर्वांचल आईएएस, पेडलीगंज, इंदिरा नगर, गोरखपुर।